अमरूद के जिस पौधे पे फल नहीं आ रहा है या फल फूल आना बंद हो गया है, उस पौधे पर भी ये चीज़ फल फूल ला देती है। आपका पौधा फलों से भर जाएगा, फूलों से भर जाएगा। तो वीडियो में जानेंगे आखिर ये चीज़ है क्या और अमरूद के पौधे पे कब और कैसे यूज़ कर सकते हैं। आप हमें इंस्टाग्राम पर Home Garden वाईटी नाम से फॉलो कर लीजिए, वहाँ हम नए नए अपडेट्स आपके लिए लाते रहेंगे। जिन लोगों के अमरूद पे कम फल फूल आते हैं या बिल्कुल आ ही नहीं रहे हैं, ये उन लोगों के लिए वीडियो है। बरसाती सीजन के अमरूद आने का समय हो गया है, फ्लावरिंग तैयार हो रही है और अभी आपको एक छोटा सा काम करना है। तो आप बने हो Home Garden पर, मैं हूँ रविंद्र। जल्दी से हमें सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि बीच-बीच में मैं बहुत सारी ज़रूरी चीज़ें आपको बताऊंगा। यहाँ पर एक 16 इंच के सीमेंट पॉट में अमरूद का पौधा लगा है। आपका पौधा कहीं भी हो, ज़मीन पर या गमले में, मार्च अप्रैल के महीने में आपको ये काम करना है। सबसे पहला काम है कि जहाँ पौधा लगा है वहाँ ऊपर की उस मिट्टी में से खरपतवार बिल्कुल निकाल दीजिए और जो ऊपरी लेयर है, जिसे ऊपरी सतह बोलते हैं, अगर ज़मीन में है तो दो बाई दो यानी कि दो फीट एरिया को कवर करके, और गमले में है तो पूरे गमले में से आपको खरपतवार निकालना है और मिट्टी की ऊपरी लेयर आपको जो है ब्रेक करके इस तरीके से कर देनी है, जैसी मैंने कर दी है। अब आपको लेना है कोई भी ऑर्गेनिक खाद, जैसे कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट। यहाँ पर मैंने गोबर खाद लिया हुआ है और 12 इंच से बड़े गमले के लिए कम से कम एक किलो गोबर खाद लेना है। ज़मीन में अगर आपका पौधा लगा है तो कम से कम तीन किलो से पाँच किलो खाद लीजिए आप। और ये खाद जितना पुराना डीकम्पोस्ट होगा उतना ही अच्छा रिजल्ट आपके पौधे पर आएगा। तो इस खाद को आपको करना यह है कि जो आपका अमरूद का पौधा लगा है उसके चारों तरफ इसे डालिए और आधा से एक इंच मोटी आपको एक लेयर, एक परत आपको बना देनी है। ध्यान रखिए, पुराना डीकम्पोस्ट गोबर खाद लेना है, कच्चा खाद नहीं लेना है। और अगर ज़मीन पर पौधा है तो दो बाई दो की चौड़ाई में आपको ये कर देना है। अब दूसरी सबसे ज़रूरी चीज़ आपको ये लेनी है, ये एक प्राकृतिक फर्टिलाइज़र है जो कि समुद्री शैवाल से बनाया जाता है। इसे सीवीड बोलते हैं। बाज़ार में ये जाइम के नाम से आपको मिलेगा, ऑनलाइन बाज़ार में सीवीड के नाम से मिल जाएगा। 15 से 20 ग्राम आपको सीवीड लेना है और 2 लीटर पानी आप लीजिए फ्रेश, और उस 2 लीटर पानी में ये 15 से 20 ग्राम सीवीड डाल के घोल कर रख देना है आधा से एक घंटे के लिए, जिससे ये पानी में अच्छे तरीके से मिक्स हो सके। हमने इसे रख दिया है। इसी बीच जो हमने गोबर खाद अपने पौधे में लगाई थी, जो लेयर बनाई थी, उसकी एक गहरी गुड़ाई करेंगे। और इतनी गहरी गुड़ाई करनी है जितनी आप इसे कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा।
अगर ज़मीन में पौधा है तो फावड़े से आपको उड़ाई करनी है और जो गोबर खाद हमने लेयर बनाई थी वो ऊपर से नीचे अच्छे तरीके से एक बार हो जानी चाहिए। तो इस गोबर खाद को हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद कुछ इस तरीके से जब ये हो जाए तो इसे आप ऐसे छोड़ दीजिए, इसमें एक दो घंटे की हवा या धूप लग जानी चाहिए। इसी बीच हम एक दूसरी सबसे महत्वपूर्ण चीज़ तैयार करेंगे और ये चीज़ है आपके जिस अमरूद पे कभी फल नहीं आ रहा है या फल का साइज़ ख़राब हो गया है, मीठा कम है या कीड़े लग जाते हैं, तो यह है आपका चूना, बुझा हुआ चूना जिससे हम पुताई करते हैं ना घर पे, सफ़ेदी बोलते हैं। तो ये आपको लगभग 50 ग्राम लेनी है और ये पाउडर नुमा वाली लेनी है, डेली वाली मत लीजिएगा। इस तरीके का 50 ग्राम अधिकतम, ज़्यादा नहीं, एक पौधे के लिए काफ़ी है। और एक मिट्टी का बर्तन यहाँ पर मटका लिया है, क्योंकि ये जब पानी में हम मिक्स करेंगे तो इसमें से गैस निकलती है, तो आप या तो लोहे का कोई ड्रम लीजिएगा या फिर कोई मिट्टी का बर्तन लीजिए। इस मटके में हमने लगभग दो ढाई लीटर पानी जो है लिया हुआ है, तीन लीटर लगभग। और ये 50 ग्राम जो बुझा हुआ चूना हमने लिया था इस पानी में डाल देंगे। अब इस पानी को थोड़ा सा मिक्स करके इसे छोड़ देंगे तीन चार घंटे के लिए। अगर डेली वाला चूना आपने लिया है तो 24 घंटे के लिए छोड़ना है और ये बुझा जो पाउडर नुमा है ये दो तीन घंटे के लिए छोड़ दीजिए, जिससे ये अच्छे तरीके से इसमें जो है घुल सके। चलिए दो घंटे बाद मिलते हैं। दो तीन घंटे बाद इस तरीके का ये पानी हो जाएगा, ये देखिए, यानी कि आपका चूना बुझ गया है। तो ऊपर ऊपर से आपको दो सौ एम एल ये सफ़ेदी वाला जो पानी है जो लेना है ये। और ध्यान रखिए जो हमने सीवीड घोलकर पानी तैयार किया था उस पानी में ये 200 सौ एम एल मिक्स कर लेना है, दूसरा डाइल्यूट, और इस पानी को अच्छे तरीके से मिला दीजिए। अब ये हमारा एक ऐसा फर्टिलाइज़र बन गया जो हमारे अमरूद के पौधे पे बहुत अच्छे फल फूल लाएगा। जिस पौधे पे कभी फल नहीं आ रहा था उस पर भी आने लगेगा। फल का साइज छोटा हो रहा था या चमक कम थी वो भी बढ़िया हो जाएगी। तो इस दो ढाई लीटर पानी को अच्छे तरीके से अब अपने अमरूद के पौधे के चारों तरफ आपको इसे दे देना है। ये प्रक्रिया एक सीजन में एक बार और चूने का जो पानी है वो तीन साल में एक बार देना है। ज़्यादा इसका प्रयोग आपको नहीं करना है, एक बार में ही आपकी सभी प्रॉब्लम्स जो है दूर हो जाएंगी। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट कीजिए, आपके रिप्लाई करने की हम कोशिश करेंगे।